भारत की GDP वर्तमान वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही में पाँच दशमलव चार फीसदी दर से बढ़ी है। भारत सरकार ने सोमवार 28 फरवरी को GDP यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के आधिकारिक आंकड़े जारी किए हैं। सरकार ने बताया है कि अक्टूबर से दिसंबर की तिमाही में भारतीय अर्थव्यवस्था पाँच दशमलव चार प्रतिशत की दर से बढ़ी है। पिछले दो तिमाहियों की तुलना में इस तिमाही में GDP की ग्रोथ रेट धीमी रही है। इस वित्त वर्ष की पहली तिमाही में लो बेस इफेक्ट के कारण GDP growth rate बीस दशमलव तीस प्रतिशत रही थी। वहीं दूसरी तिमाही में GDP growth rate आठ दशमलव पाँच प्रतिशत थी। इस प्रकार तीसरी तिमाही में GDP growth rate बाकी दो तिमाहियों की तुलना में धीमी रही। एनएसओ के दूसरे अग्रिम अनुमान के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की GDP growth rate आठ दशमलव नौ प्रतिशत रहने का अनुमान है। इसके पहले जनवरी में जारी पहले अग्रिम अनुमान में GDP ग्रोथ नौ दशमलव दो प्रतिशत रहने का अनुमान था। वहीं पिछले वित्त वर्ष 2020-21 में कोरोना महामारी के कारण GDP में छह दशमलव छह प्रतिशत की गिरावट देखी गई थी।